दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है मेरे YouTube चैनल में, जिसका नाम है ITI ऑल tutorial. इस वीडियो में हम लोग दिखाएँगे कैसे सेट स्क्वायर एंड कॉम्पास से एक रेक्टेंगल ड्रॉ किया जाती है। ठीक है तो हम लोग देखो यहाँ पर एक क्वेश्चन है rectangle side A B seventy five M M side A D forty five M M using set square and compass. तो देखो हम लोग पहले क्या क्या है, यहाँ पे बता दिया गया है ए बी सेवेंटी फाइव तो हम लोग पहले ए बी सेवेंटी फाइव को यहाँ पर ड्रा कर लिया है और ए डी फोर्टी फाइव को भी हम लोग यहाँ पर ड्रॉ किया है। तो आप लोग को देखना होगा जो हम लोग सेवेंटी फाइव है वो पहले नीचे ड्रॉ कर लेती हो। ओके, तो सेवेंटी फाइव एम एम को हम लोग पहले नीचे ड्रॉ कर लेती हूँ। ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं, लेकिन हम लोग कोई भी दूरी लेके ले लिया। तो इसके बाद हम लोग को क्या करना होगा, जो जो हम लोग दूरी खींचा है वो दूरी को दूरी से एक 90 डिग्री एंगल बनानी पड़ेगी। ठीक है, देखो हम लोग एक जो हम लोग दूरी लिया था उसके एक साइड से हम लोग 90 डिग्री एंगल बना चुके हैं। इसके बाद हम लोग को 75 mm दूरी को लेना है और हम लोग नीचे इस साइड से, जिस साइड से हम लोग 90 डिग्री एंगल खींचा था उस साइड पे बैठा के ये जो वर्टिकल लाइन है उसको काटना पड़ेगा, जो पैरेलल लाइन है उसको काटना पड़ेगा। ठीक है, जो हो गया ए और बी। ठीक है, इसके बाद आप ए और डी दूरी लेके ए पॉइंट पे बैठना पड़ेगा। ए और डी दूरी ले लेती हूँ, इसको ए पॉइंट पे, ए पॉइंट पे बैठाऊंगा तो ऊपर काट दिया तो ऊपर हो गया ए और डी, और बी पॉइंट पे बैठा के भी ऊपर बैठ काट दूंगा। ठीक है, इसके बाद हम लोग ए और बी फिर लेके ऊपर की तरफ, ए की तरफ ऊपर जो डी पॉइंट पे बैठा के वो बी वाले पॉइंट को काट दूंगा। ठीक है, तो देखो ऊपर की तरफ एक लाइन खींचने की हमारा एक पॉइंट मिल गया है, तो उस पॉइंट को हम लोग जोड़ देती हूँ। तो देखो उस पॉइंट को जोड़ देती हूँ, तो देखो जोड़ने के बाद हमारा जो रेक्टेंगल है वो रेक्टेंगल तैयार हो गया। ठीक है, इसके बाद को हम लोग को जो नाम है वो नाम देना पड़ेगा। ठीक है, तो ये कंप्लीट।